नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नौकरी के लिए टेस्ट देने आए अभ्यर्थियों का केंद्र पर हंगामा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बुट्टी मोड़ के पास छात्रों ने उस वक्त हंगामा मचा दिया जब सीआईपी कांके में होने वाली बहाली के लिए ली जा रही परीक्षा रद्द कर दी गई। छात्र सुबह नौ बजे ही सेंटर पर पहुँच गए थे और परीक्षा देने के लिए तैयार थे। उसी दौरान सेंटर के लोग और परीक्षा निरीक्षक ने जानकारी दी है कि परीक्षा रद्द कर दी गई। बता दें, परीक्षा रद्द होने से सेंटर पर पहुँचे अभ्यर्थी काफ़ी आक्रोशित हुए और जमकर हंगामा किया। अभ्यर्थी भरत कुमार ने कहा कि library clerk, medical record clerk सहित विभिन्न पदों के लिए जो परीक्षा हो रही थी, जिसके लिए नौ बजे ही छात्र अपने सेंटर पर पहुँच गए थे, लेकिन अचानक छात्रों से कहा गया कि टेक्निकल समस्या की वजह से परीक्षा रद्द कर दी जा रही है। प्रोजेक्ट जमा नहीं करने वाले स्कूलों पर हो सकती है कार्रवाई। इंस्पायर अवार्ड के लिए चयनित अभ्यर्थियों की जानकारी देने के मामले में राज्य के स्कूल गंभीर नहीं है। ऐसे में शिक्षा विभाग वैसे स्कूलों पर कार्रवाई कर सकता है जिन्होंने मानक कंपटीशन ऐप पर चयनित अभ्यर्थियों की जानकारी अब तक अपलोड नहीं की है। बता दें, राज्य भर से दो हज़ार इक्यासी अभ्यर्थियों के आइडिया का चयन इंस्पायर अवार्डी के रूप में किया गया है। इनमें से पाँच फरवरी शाम सात बजे तक सोलह सौ बयालीस अवार्डी की जानकारी ही मानक ऐप पर दी गई। चयनित अवार्डी के प्रोटोटाइप का audio, video, photo, write up upload करने की शुरुआत 16 जनवरी को की गई थी। राज्य नोडल पदाधिकारी अशोक प्रसाद सिन्हा ने कहा है कि ऑनलाइन प्रोजेक्ट अपलोड करने की तिथि बढ़ाने के बाद भी स्कूल गंभीर नहीं है। कृषि मंत्री ने कहा, राजकीय माघी मेला को दिलाएँगे कुंभ का दर्जा। राजमहल के उत्तरवाहिनी गंगा तट पर लगने वाले राजकीय माघी मेला को कुंभ का दर्जा दिलाया जाएगा। ये बातें कृषि, पशुपालन व सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने रविवार को राजमहल गंगा तट पर लगे माघी मेला में कही। यहाँ आने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि Jharkhand का कुंभ कहीं है तो राजमहल में है। बता दें, इस राजकीय मेला को अद्वितीय बनाने के लिए मुख्यमंत्री और पर्यटन मंत्री से बात करेंगे। यह बात बाबा भोले का सच्चा भक्त बोल रहा है, चाहे इसका श्रेय किसी को जाए, लेकिन आज से ही इसके लिए प्रयास शुरू किया जाएगा। माघी मेला का विधिवत उद्घाटन कृषि, पशुपालन व सहकारिता मंत्री सहित अन्य ने किया। बता दें, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि यहाँ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आते रहते हैं, ग्रामीण मंत्री आलमगीर यहीं से हैं, जनप्रतिनिधि व पदाधिकारी उन्हें सुझाव देते रहे। श्रम पोर्टल पर निबंधन कराने के हैं कई फायदे। असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए Jharkhand सरकार ने कई व्यवस्था की है। श्रम पोर्टल पर निबंधन यानी रजिस्ट्रेशन करवा कर आप भी पेंशन समेत कई सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। बता दें, आपको भी पेंशन योजना का लाभ मिल सकता है। Jharkhand सरकार के श्रम मंत्रालय ने निःशक्तता पेंशन के साथ साथ परिवार यानी फैमिली पेंशन और अनाथ पेंशन की भी व्यवस्था कर रखी है।
सबसे पहले आपको बताते हैं कि Jharkhand सरकार कितनी तरह की पेंशन देती है। बता दें, सबसे पहले पेंशन योजना की शुरुआत की गई। इस योजना के तहत अगर आपके 30 वर्ष तक बोर्ड में अंशदान किया है और आपकी उम्र 60 वर्ष पूरी हो गई है तो आपको प्रति माह एक हज़ार रुपये पेंशन मिलेगी। भाजपा की प्राथमिकताओं में नहीं है Jharkhand, झामुमो। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की देवघर की रैली में बिहार और बंगाल से लोगों को लाने का आरोप सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने लगाया है। गृह मंत्री ने इस आरोप पर मोर्चा की केंद्रीय समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि भाजपा को विपक्ष की सरकार खटकती है। अब चुनाव नज़दीक आता देख उन्हें Jharkhand की याद आ रही है। सुप्रियो ने कहा है कि भाजपा की प्राथमिकताओं में Jharkhand नहीं है। 2019 में उन्हें जनता ने नकार दिया था। इससे पहले केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं की शुरुआत यहीं से होती थी। हार के बाद Jharkhand को भुला दिया गया। बीते तीन साल में प्रधानमंत्री एक बार Jharkhand आए, गृह मंत्री का तीसरी बार दौरा हुआ। चतरा में जल्द शुरू होगा ऑपरेशन चहल। अब शहर में घटित होने वाली हर छोटी बड़ी गतिविधियों पर पुलिस की नज़र रहेगी। इसके लिए पुलिस अधीक्षक ने ऑपरेशन चहल शुभारंभ करने वाले हैं। दरअसल नियंत्रण कक्ष का नाम ऑपरेशन चहल दिया गया है। ऑपरेशन के तहत नियंत्रण कक्ष से ही पूरे शहर पर नज़र रखी जाएगी। संवेदनशील स्थानों पर सीसीटीवी लगाए गए हैं। सीसीटीवी कैमरे इतने हाईटेक हैं कि 100 से 150 मीटर तक लोगों का फुटेज अच्छी क्वालिटी के साथ दिखेगा। पंद्रह दिन तक इस फुटेज को सुरक्षित भी रखा जाएगा। बता दें, अपराध पर अंकुश लगाने की दिशा में एक पहल है। इसके लिए टीओपी एक में आधुनिक तकनीकी से लैस कंट्रोल रूम बनाया गया है, जिसमें चार स्क्रीन लगाए गए हैं। उद्घाटन को लेकर अभी तारीख की घोषणा नहीं की गई है। गढ़वा के भंडरिया में भालू का आतंक। भंडरिया रामकंडा वन क्षेत्र में जंगली जानवरों का उत्पात इन दिनों बढ़ने से ग्रामीण क्षेत्र के लोग पूरी तरह से भयभीत हैं। बता दें, पिछले दस सालों से हाथियों के आतंक के बाद हाल के दिनों में आदमखोर तेंदुए और लकड़बाघे की दहशत में जीने को मजबूर भंडरिया, रामकंडा व रंका क्षेत्र के लोगों को अब चौथे नए जंगली जानवर भालू की दहशत का डर सता रहा है। शनिवार की शाम भालू ने भंडरिया वन क्षेत्र के कुरून गांव में खाना पकाने के लिए जंगल में सपही नदी किनारे से लकड़ी लेकर आ रही ललन सिंह की पत्नी मंजू देवी पर डूमर खाड़ डोड़ा के समीप भालू ने हमला कर दिया। हालांकि भालू के हमले के बाद महिला के द्वारा चीखने चिल्लाने के बाद ग्रामीणों की मदद से उसे बचा लिया गया। इसके बावजूद भालू ने उस पर हमला कर शरीर के कई हिस्सों नोच दिया। Hemant सरकार को भ्रष्ट कहे जाने पर झामुमो का पलटवार। देवघर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा हेमंत सोरेन सरकार को देश की सबसे भ्रष्ट सरकार बताए जाने पर झामुमो ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने रविवार को पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन किया।
सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार को भ्रष्ट बताने वाले यह बताए कि अडानी की संपत्ति में 2014 के बाद इतना उछाल क्यों हुआ। झामुमो ने सर्वोच्च न्यायालय से अडानी प्रकरण पर स्वतः संज्ञान लेने का भी आग्रह किया है। बता दें, सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि ऐसा लगता है कि फिर चुनाव आने वाले हैं, इसलिए भाजपा के नेताओं ने अपनी गतिविधियाँ बढ़ा दी हैं। यही वजह है कि एक महीने से भी कम समय में भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता, पूर्व अध्यक्ष और इस देश के गृह मंत्री अमित शाह दूसरी बार Jharkhand आए हैं। 12 फरवरी को तेजस्वी यादव का Ranchi दौरा। बिहार के उप मुख्यमंत्री और राजद नेता तेजस्वी यादव 12 फरवरी को Ranchi आ रहे हैं। बिहार के उप मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार तेजस्वी यादव Jharkhand दौरे पर आ रहे हैं। तेजस्वी यादव के Ranchi आगमन को ऐतिहासिक बनाने के लिए प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल ने विशेष योजना बनाई है। तैयारी को लेकर राष्ट्रीय जनता दल के नेता और कार्यकर्ता हर प्रमंडल में पार्टी कार्यकर्ताओं और नेताओं के साथ बैठक करेंगे, जिसकी शुरुआत सात फरवरी को पलामू से होगी। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंह यादव भी इस बैठक में उपस्थित रहेंगे। Jharkhand राष्ट्रीय जनता दल के मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर मनोज कुमार ने बताया है कि 12 फरवरी के कार्यकर्ता मिलन समारोह को सफल बनाने के लिए प्रमंडल वाइज बैठक सुनिश्चित की गई है। एक करोड़ के इनाम वाले कई नक्सलियों का कोल्हान में जमावड़ा। Jharkhand के चाईबासा में पुलिस और नक्सलियों के बीच लगातार घमासान मचा हुआ है। सूचना के अनुसार वर्तमान में एक करोड़ के इनामी सभी माओवादी कोल्हान इलाके में ही डेरा डाले हुए हैं। यही वजह है कि पुलिस का एक बड़ा अभियान कोल्हान में ही चल रहा है। बता दें, Jharkhand में भाकपा माओवादी के सारे सेंट्रल कमेटी मेंबर कोल्हान के इलाके में कैंप कर रहे हैं। वर्तमान में एक करोड़ के चार इनामी माओवादी हैं, जिनमें पोलित ब्यूरो मेंबर मिसिर बेसरा, असीम मंडल, पतिराम मांझी उर्फ अनल के साथ साथ प्रयाग मांझी भी शामिल हैं। इन सभी नक्सलियों के खिलाफ मिली सटीक सूचना पर ही लगातार हो रहे आईडी ब्लास्ट के बावजूद पुलिस और केंद्रीय सुरक्षा बल के जवान जंगलों में टिके हुए हैं और लगातार सर्च अभियान चला रहे हैं। धन्यवाद।